वेलकम तो स्टडी आएक्यू आम अमित वरीदी किलोर बाइस अगस को रक्षा बंदन है आप सब को राकी खरीदनी है I have a brilliant idea for you to buy rakis Most probably all over India तो possible नहीं हो पाएगा लेकिन हाँ और अगर औरंगाबाद के पास कोई है महराश्च में कोई है तो उनके पास एक बहुत ही बड़ा innovative सा idea है एक ऐसी राकी खरीदने का जो की nature के बहुत पास है What I am talking about is Ministry of Tribal Affairs का एक initiative है ठीक है उसका नाम है वरक्ष बंधन प्रोजेक्ट बेस्ट ऑन दी रक्षा बंधन प्रोजेक्ट ठीक है क्या है यह unique initiative ट्राइवल मिनिस्ट्री ने लिया है और अंगाबाद में जहां पर जो ट्राइवल महिलाएं हैं ट्राइवल फीमेल्स हैं They are making rakhis but those rakhis are made with the indigenous trees. The project is the वरक्षा बंधन प्रोजेक्ट और वरक्षा बंधन प्रोजेक्ट में राखिया बनाई जा रहे हैं ट्राइवल फीमेल्स के द्वारा लेकिन आइडिया यह है कि बहुत ही बायो डिग्रीडेबल राखी बनानी है तो जो indigenous seeds हैं वो उस राखी में हुए हैं उनको बो दिया जाएगा ताकि प्लैंट भी ताकि पेड़ भी प्लैंट ट्रीज भी प्लैंट किये जा सकते हैं अब क्या हुआ इनिशेटीव उस लांच वाइडि ट्राइबल अफेर्स ठीक है उन्होंने यह लांच किया जहां पर कम से कम 1100 महिलाओं को उन्हों लगाया जा सकता है इस इस एड़ और इस बाकि जो एरिया है वो बड़ा ही बाइड़ इग्रेड़ जो कॉटन होता है उसको उसमें यूज किया जा रहा है ना दा आइडिया इस तो इंक्रीज फॉरेस्ट कवर और कॉमबट क्लाइमेट चेंज चेंज इस ग्लोबल कर भड़ता है राइड वन दे अवेरनेस इंक्रीज देन ओनली वी एबल तो अचीव धूज प्रोजेक्ट जहां पर हमें पूरे के पूरे गलोबल तेंप्रेचर को दो डिग्री से कम रखना है जिसमें तस हजार से भी ज्यादा ट्राइबल फार्मर्स है औरंगाबाद ज लेके देर बिंग ट्रेंड अनिस अस्टेंबल नैचुरल फार्मिंग तेक्निक्स जो होती है तो इन्वायरमेंट को नुकसान भे नहीं होता है और एन्वायरमेंट से हमें जो चाहिए हमें वो मिल भी जाता है इसी प्रोजेक्ट में जो गो आधारित कृशी टेकनीक्स सिखाने का प्रोजेक्ट चल रहा है और अंगाबाद में जहांबे 10,000 ट्राइबर्स को ऐसी सस्टेनेबल और्गैनिक फार्मिंग टेकनीक्स दिखाई जा रही है वही पर एक मंच है जिसको कहा जाता है महिला किसान मंच उनको यही आइडिया आए कि अगर इस बार जो राकिया बना रहे हैं रक्षा बंदन पर जो सुनने में लग रही है आपको इस अक्तिविटी से जो ट्राइबल फार्मर्स का रोल होगा organic farmers ने, वो highlight होगा सबसे पहले, environment से संबंदित, climate change से संबंदित awareness बढ़ेगी, to tackle the issues like air pollution or the climate change the basic philosophy is that की तीन, जन शक्ती, राज्य शक्ती और देव शक्ती, need to be coming together, अब जन शक्ती मतलब की people, we, we the people मैं, आप, जितने भी tribal लोग है, राज्य शक्ती मतलब the power of the state, the government, right, the ministries उन सब को साथ में आना है, and the देव शक्ती देव शक्ती मतलब the divine power of the environment or the nature or the forest, anything आपकी understanding में भी जो भी आता है, देव शक्ती, तो ये जो तीनों के तीनों चीजे हैं, एक तो administrative, एक तो individual एक spiritual, the divine angle of all these things, उन तीनों की तीनों चीजों को साथ हाना होगा, तभी जाके हम climate change को tackle कर पाएंगे, आप समझ रहे होगा कि जब भी tribal कोई भी thought या philosophy होती है, वहाँ पे nature is always divine, nature is seen as one with the God, right, that is the whole point of being the tribal philosophy is similarly उनी ideas को इसी project के दुवारा channelize किया जा रहा है into first generating a livelihood for the females and also increasing the awareness. They also emphasize the importance of organic farming, complemented the tribal farmers, social workers and officers associated with the project. यहाँ पर यह राखियों का जो main project है, specifically मैं repeat करता हूँ, बीड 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 इंडिजीनियस seeds on naturally dyed soft, indigenous, non-taxic biodegradable cotton. और अर अगा बाद के अगर आसपास हो, तो probably इस बार यही राखियों यूज करनी चाहिए. इस राखियों 22nd of August, you can probably figure it out, यह कहाँ पर मिलेगी, महाराष्च्च मैं. Once seeds can be sown in soil, thereby benefiting the environment, it is being assumed and we are hoping also, कि जितनी भी यह राखिया होंगी, जितनी भी लोग इस पर खरी देंगे rakshaabannan पे and a lot of them will be sold there. अगर बच्चे चाहेंगे तो इसको खुद सो कर देंगे. तो इसको खुद सो कर देंगे. तो इसको खुद सो कर देंगे. अगर नहीं भी सो करेंगे. They are all seeds, right? Indigenous seeds हैं उसी area के. So, they will finally return to the environment and it will lead to thousand of trees being planted under this project and will provide employment specifically to tribal women who are associated with this project. अगर इसको comprehensively आप देखूँगे. So, look at the project. So, there is this ministry of tribal affairs project कर रहें. ठीक है? Idea is right now going की tribals को हमें organic farming techniques सिखानी है, right? The go अधारित. Based on the cows. Cows associated जो organic farming techniques हैं, उनको सिखाये जा रहा है. And a huge project is going in Aurangabad, जहांपे वाजू-वाजू के 10 village हैं, जहांपे more than 10,000 tribal farmers are associated with it. तो वहाँ पे अलग-अलग social groups बना रखें हैं. उसी में से यह है महिला किसान मंच. So, महिला किसान मंच की क्याना महिला है, इनकम बढ़ाने के लिए उन्ही की तरफ से एक नया initiative है वाया है. Initiative है कि there is going to be raksha bandhan and we shall be making राखी ताकि एक तो awareness बढ़े की associated and we'll be ensuring कि वो in consonance, in sync with the ideas of sustainability, with the ideas of climate change के साथ हो. And they use this idea to create these rakhis for you. Brilliant if you think about it. In case you need the PDF of this class, this is the Telegram channel that you can join. I share the PDFs and the upcoming notifications also on this Telegram channel. However, if you have anything to say to me, you can hit me on any of my social media anytime you want. Have a nice day.